नमस्कार दोस्तों, Rathi Classes Concepts में आपका स्वागत है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों की तैयारी बढ़िया चल रही होगी और आप लोग स्वस्थ होंगे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। दोस्तों पहले इससे पहले मैंने आपको दो क्लासेस आपको मैं प्रोवाइड करा चुका हूं, जिसमें मैंने Hcf और lcm का बेसिक आपको मैंने पढ़ाया है। ठीक है, अब जो भी स्टूडेंट इस क्लास को देख रहे हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि पहली दो जो दो क्लासें हैं उन्हें एक बार ज़रूर देख लें। ठीक है, अब ये क्लास शुरू करने से पहले दोस्तों मैं एक चीज़ और कहूँगा, यहाँ पे तीन चीज़ें आप पकड़ के रखिएगा। ठीक है, पहली चीज़, बात को ज़रा समझना। पहली चीज़ क्या है? पहली चीज़ ये है कि चार और छः इनका L C M कितना है जी बारह, और Hcf कितना है जी इनका दो। ठीक है, तो पहली चीज़ मैंने आपसे कही कि जो संख्याएं होती है उनमें Hcf मौजूद होता है और जो L C M होता है उनमें संख्याएं और Hcf दोनों मौजूद होते हैं। बात आ गई समझ में इतनी। अब दूसरी चीज, दूसरी चीज समझिए। दूसरी चीज ये है दोस्तों, जैसे मान के चलिए ये संख्या है चार और छः, मुझे इनको बदलना है रेशियो में, तो मैं क्या करूँगा, दो को तो मैं बाहर ले लूँगा, कॉमन ले लूँगा, और ये आ जाएगा दो और ये आ जाएगा तीन और ये आ जाएगा इसमें अनुपात। ठीक है, यानी कि रेशियो। जब भी आपकी ये दो बिंदु यानी कि रेशियो आ जाए तो आप ये समझ लेना कि जो संख्याएं हमारी बन जाती है वो कैसे बन जाती है, को प्राइम यानी कि सहभाज्य संख्या है। ठीक है, अब सहभाज्य क्या होती है? सहभाज्य होती है कि जिनका Hcf एक होता है, जिनमें एक के अलावा कुछ और कॉमन नहीं होता। पहली चीज़ तो ये हुई। अब दूसरी यहाँ देखिए आप लोग, अगर मुझे पहली संख्या चाहिए वापस, पहली संख्या, तो मैं कहूँगा जी दो दूने चार, ये वापस मिल जाएगी मुझे, दो दूने चार, और दूसरी कहूँगा तो मैं दो तिये छः। अब बात को जरा समझना, ये जो हमने बाहर निकाला है ये क्या होता है, हमारा Hcf होता है, ये हमारा Hcf होता है। Hcf यानी कि दो की वापस हम दो में गुणा करते हैं। अब यहाँ एक चीज़ और देखिए आप, एक चीज़ और बताता हूँ मैं आपको। जैसे मैं कहूँ आपसे कि भाई मैंने ये अनुपात में बदल दिया, अनुपात का मतलब है कि मैंने क्या कर दिया कि जब भी मैं आपसे ये कहूँ कि अनुपात का मतलब हो जाएगा ए अनुपात बी, यानी कि जब भी मैं आपसे कहता हूँ कि भाई दो संख्याओं का अनुपात है, या मैंने वहाँ लिखा भाई ए अनुपात बी है, तो आपको समझ जाना है कि ए बी जहाँ भी होगा वो संख्या का अनुपात होगा। तो अब अगर मैं कहूँ जी पहली संख्या, फर्स्ट नंबर आपका, पहली संख्या मुझे वापस चाहिए, तो मैं कहूँगा जी Hcf की पहली संख्या में गुणा कर दो, यानी कि H C F into ए, यानी कि पहली संख्या मिल जाएगी हमें एच ए। सेकंड की बात करें तो मैं कहूँगा जी एच इंटू बी, ये मुझे सेकंड मिल गई। इसके बाद अगर मैं कहता हूँ जी इनका L C M कितना है, इनका L C M है जी बारह, ये बारह कैसे मिला आपको, दो दूनी चार, चार तीन बारह। इसका मतलब है कि अगर मान के चलो मैं इन सबके आपस में क्या कर दूँ, मल्टीप्लाई कर दूँ, तो मुझे क्या मिल जाएगा, L C M मिल जाएगा। अब ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, ठीक है।
अब यहाँ पे अगर मान के चलो मुझे Hcf चाहिए तो मैं Hcf के लिए क्या करूँगा, L C M और अपॉन क्या करेंगे जी, यहाँ पे ए बी आ जाएगा। और इसी के बदले अगर मुझे ए बी का वैल्यू चाहिए तो मैं कहूँगा जी L C M और अपॉन में क्या आ जाएगा आपका, एच आ जाएगा, ठीक है। यानी कि मैंने आपको एक पहली चीज़ बताई है, ये दूसरी, ठीक है। अब तीसरी पे आते हैं, ध्यान से समझना। तीसरी क्या है जी, तीसरी ये है कि जी ये संख्या चार है, ये संख्या छः है, इनका Hcf दो है और L C M इनका बारह है। इन दोनों का मल्टीप्लाई और इन दोनों का मल्टीप्लाई क्या होता है, बराबर होता है। यानी कि मैं कहूँगा जी पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या इज इक्वल टू उनका Hcf और इंटू उनका L C M. बात बताइए यहाँ तक समझ में आ रही है आपको या नहीं, ठीक है। अगर यहाँ तक कोई दिक्कत है तो मुझे बताइए। आगे देखिए, देखिए तो ये तीन चीज़ें मैंने बताई है। बातें हैं दोस्तों अपने क्वेश्चन पे, ठीक है, अपने क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है हमारे पास ये कि जी इनका Hcf कितना है, अट्ठारह है, वही हमें मिला। देखो ये ए अनुपात बी मिल गया। ए अनुपात बी का मतलब है कि जी अगर मैं पहली संख्या की बात करूँ तो मुझे पहली संख्या मिलेगी ट्वेंटी एट इंटू सेवन। मैं कहूँगा जी सात दूनी चौदह, सात आठ छप्पन, एक सौ चालीस और छप्पन कितना हो जाएगा, दो सौ सोलह हो जाएगा। ये मेरी पहली संख्या आ गई। मैं दूसरी संख्या की अगर मैं बात करता हूँ तो मैं कहूँगा जी अट्ठाईस इंटू इलेवन, ये मेरी दूसरी संख्या हो जाएगी। दूसरी संख्या कितनी हो जाएगी जी, देखो ये आठ आ जाएगा, दो और आठ दस आ जाएगा, दो और एक तीन आ जाएगा। मैं कहूँगा जी आठ से चौदह का आ गया चार, यानी कि पहला यूनिट प्लेस कितना है, चार है। मैं आगे काम नहीं करूँगा इस पर, बस चार देखूंगा, बी में है, ये मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, अब इसके बाद मैं आता हूँ इसके एक दूसरे मेथड पे, ठीक है। दूसरा मेथड क्या है इसमें जरा समझना। मुझे निकालना है योग, और योग कितना है जी, अट्ठारह है, और अट्ठारह में क्या आता है जी, नौ आता है। यानी कि जो संख्या मेरी अट्ठारह से डिवाइड हो रही होगी वो मेरी नौ से भी डिवाइड हो रही होगी। मैं नौ से देख लेता हूँ, यहाँ देखिए अब क्या ये नौ से डिवाइड होगा, नौ छः और एक सात, ये तो नौ से डिवाइड नहीं हो रहा है, पाँच चार नौ, ये योग आपका जो है नौ से डिवाइड है तो ये नौ से डिवाइड हो गया। अब ये नौ से डिवाइड नहीं है मेरा, ये भी नौ से डिवाइड मेरा नहीं है, ठीक है। तो यानी कि बी मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए अगला क्वेश्चन है आपका cpo 2020 में पूछा गया क्वेश्चन है। पूछा गया है कि सेवन इज टू थ्री आपका जो है संख्याओं का रेशियो दे दिया और Hcf कितना दे दिया जी, हमें आठ दे दिया। तो मैं कहूँगा जी हमें बताना है उसका L C M. L C M की अगर मैं बात करता हूँ तो मैंने आपको सिंपली बताया था कि L C M होता है हमारा इन दोनों का मल्टीप्लाई, यानी कि इंटू थर्टीन इंटू कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा। तो मैं कहूँगा जी आठ सत्ते आ जाएगा ये आपका छप्पन इंटू थर्टीन, अब तेरह छः क्या आ जाएगा अठहत्तर, ठीक है जी, तेरह छः के अठहत्तर बच गया आपका सात, तेरह पंजे पैंसठ और सात हो जाएगा आपका सेवेंटी टू, यानी कि सात सौ अट्ठाईस मेरा आंसर आ जाएगा। सात सौ अट्ठाईस कहाँ है जी, डी ऑप्शन में है, इसको मार्क कर देंगे, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए अगला जो क्वेश्चन है हमारा ये है, ठीक है।
देखो जी, अब ये जो क्वेश्चन है इसमें कहा गया कि उन सैनिकों की न्यूनतम संख्या। अब दोस्तों अगर न्यूनतम की बात आ गई तो एक बात तो पक्की है कि मुझे यहाँ पे L C M तो निकालना ही पड़ेगा। न्यूनतम संख्या का मतलब है कि एक ऐसी छोटी से छोटी संख्या जो दी गई संख्या से कट जाए, ये तो मुझे निकालना ही है, यानी कि इनसे तो वो संख्या कटनी चाहिए और साथ में वो क्या होनी चाहिए। उसने ये भी कहा है कि न्यूनतम संख्या ज्ञात करें कि जिन्हें 10, 12, 15, 18, 20 सैनिकों की टुकड़ी और एक ठोस वर्ग के रूप में तैयार किया जा सके, यानी कि हमें वर्ग भी बनाना पड़ेगा। वर्ग मतलब होता है आपका जैसे 25 होता है, 25 एक ऐसी संख्या जो आपकी क्या है पूर्ण वर्ग है, यानी कि जिसमें 5 का दो बार प्रयोग होता है। कोई भी ऐसी संख्या जिसमें किसी अंक का दो बार प्रयोग हो जाए वो क्या हो जाती है, हमारी पूर्ण वर्ग हो जाती है, परफेक्ट स्क्वायर हो जाती है। ठीक है, चलिए तो भाई मैं यहाँ क्या देख पा रहा हूँ, ये तो मेरा आंसर है नहीं, देखते ही पता चल गया मुझे कि ये तो आंसर होगा नहीं, तो पूर्ण वर्ग है ही नहीं। इसके बाद मैं क्या कहता हूँ कि जी पूर्ण वर्ग है और L C M भी है, तो इसका मतलब ये हुआ कि उसमें तो 18 जाएगा। 18 किससे डिवाइड है बेटा, 9 से है, यानी कि 18 में तो 9 भी आ रहा है। अब 18 में 9 आ रहा है तो वो 9 से भी कटेगी, 9 से कटेगी तो ये तो नहीं कटेगी, ये भी नहीं कटेगी आपकी 9 से। अब ये 900 जो है ये आपका 9 से डिवाइड हो जाएगा, यानी कि ये मेरा आंसर हो जाएगा। S S C C P O 2020 में पूछा गया सवाल है। देखिए दोस्तों डिपेंड आपके ऊपर करता है कि आप पेन कितना चलाते हैं, ठीक है। जिंदगी आपकी है, फैसला भी आपको ही लेना है, ठीक है। अगर आप कहें कि भाई नहीं मुझे तो लिखते जाना है, लिखते जाना है, आपको गधों की तरह पढ़ते जाना है, पढ़ते जाना है, दस दस घंटे हो गए पढ़ते, लेकिन सिलेक्शन नहीं हो पा रहा, ठीक है, उसका यही कारण है कि हम पेन ज़्यादा चला रहे हैं और दिमाग कम, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों ये, ठीक है, देखिए जरा। अब ये जो क्वेश्चन है आपका, मैं थोड़ा सा इसको बढ़ा देता हूँ ताकि आपको देखने में कोई दिक्कत ना आए। अभी देखिएगा ये है, ठीक है, यानी कि इसने कहा है हमसे कि जी दो संख्याओं का L C M है 1820 और H C F है 26, उनमें से एक संख्या है 130। तो हमसे पूछी गई कि जी आप इसमें दूसरी संख्या बताइए, दूसरी संख्या क्या होगी हमारी, ठीक है दोस्तों। अब आप एक चीज़ देखिए, पहला तरीका तो मैं आपसे ये कहूँगा कि जी जो पहली संख्या है और इंटू कितना हो जाएगा, दूसरी संख्या बराबर होता है H C F into L C M. अगर मैं इसकी बात करता हूँ तो बहुत ध्यान से देखिएगा आप लोग कि भाई पहली संख्या मुझे क्या गिवन है यहाँ पे, अगर मैं पहली संख्या देखता हूँ तो 130, दूसरी संख्या मुझे निकालनी है, H C F मुझे 26 मिला और L C M मुझे 1820 मिला। अगर मैं यहाँ से सेकंड नंबर निकालता हूँ तो ये आ जाएगा 26 इंटू।
ये आ जाएगा, जीरो से जीरो जाएगा, ये दो से काट देंगे इसको हम, तो ये कितना आ जाएगा आपका, ध्यान से देखिएगा, ठीक है, एक सौ बयासी और ये दो बचा यहाँ पे, एक सौ बयासी दोनों कितना आ जाएगा जी, तीन सौ आपका इसमें है, हाँ जी तीन सौ चौंसठ आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, तीन सौ चौंसठ आपका आंसर हो जाएगा। अब यहाँ एक चीज़ और देखिए दोस्तों, एक तो ये तरीका हुआ इसका, ठीक है, एक मैं आपको अगर दूसरे तरीके से इसको बताऊं, बहुत ध्यान से देखिएगा, अगर मैं दूसरे तरीके से आपको इस क्वेश्चन को बताऊं तो मैं कहूँगा जी Hcf कितना है आपका ट्वेंटी सिक्स है, Hcf कितना है ये ट्वेंटी सिक्स है। अब ट्वेंटी सिक्स का मतलब है कि Hcf हमारी संख्याओं में होना चाहिए। अब मैं क्या देख पा रहा हूँ, सबसे पहली बात, और संख्याएं किस में होनी चाहिए, L C M में होनी चाहिए। तो ये दो आंसर तो मुझे ऐसे ही काट दूंगा मैं, ये तो मुझे दिखाई नहीं दे रहे आंसर, क्योंकि सोलह सौ नब्बे अट्ठारह सौ बीस को डिवाइड नहीं करता और बारह सौ चौंसठ भी अट्ठारह सौ बीस को डिवाइड नहीं करता है। और छब्बीस, छब्बीस संख्या में होना चाहिए, वो सत्तर में है नहीं, तो आंसर कितना आ जाएगा, तीन सौ चौंसठ आ जाएगा। क्लियर है दोस्तों? चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए अगला जो क्वेश्चन है वो ध्यान से देखिएगा आप लोग, ठीक है। देखिए सवाल में पूछा गया है हमसे कि बारह हजार नौ सौ छः और चौदह हजार आठ सौ अट्ठारह, ये दो संख्याएं हैं, बारह हजार नौ सौ छः और वन फोर एट वन एट, ये दो संख्याएं हैं, ठीक है। इनका Hcf है फोर सेवन एट, यानी कि इससे डिवाइड कर दूंगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, L C M मिल जाएगा, क्योंकि दो संख्याओं का मल्टीप्लाई किसके बराबर होता है, L C M इंटू Hcf के। Hcf को हम नीचे ले आए, क्या मिल जाएगा हमें, Hcf मिल जाएगा। अब यहाँ देखिए मुझे निकालना है Hcf, L C M, और L C M तो दोस्तों इन्हीं में से कोई एक होगा, इन्हीं में से कोई एक होगा। अब इन्हीं में से अगर वो कोई एक है तो मैं कहता हूँ जी उसका पहला जो डिजिट होगा, बहुत ध्यान से समझना, मैं कह रहा हूँ जी बहुत ध्यान से देखिएगा दोस्तों, छः अट्ठे अड़तालीस इसका यूनिट प्लेस कितना है, आठ है, ठीक है, इसका यूनिट प्लेस कितना है, आठ है, क्योंकि यहाँ इन दोनों का मल्टीप्लाई करके इसे डिवाइड करना दोस्तों एग्जाम में औकात से बाहर है, ठीक है। आप खुद ही देख लेना कि अगर इन दोनों की आप कैलकुलेशन करने बैठ गए एग्जाम में तो ये अकेले ही क्वेश्चन आपके दो तीन मिनट खराब कर देगा, ठीक है। अब मैं कह रहा हूँ जी छः अट्ठे अड़तालीस, अड़तालीस का मतलब इसका यूनिट प्लेस कितना आ रहा है जी, आठ आ रहा है। तो मैं यहाँ ऐसा क्या रखूं, यहाँ मैं ऐसा कौन सा अंक रखूं कि जब मैं आठ की उससे मल्टीप्लाई करूं तो वो आठ आ जाए। तो मुझे लग रहा है जी यहाँ पे बाद में छः आना चाहिए। देखो आठ छः के अड़तालीस आ जाएगा, आठ छः के अड़तालीस आ जाएगा तो बाद में कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा। छः किसके लास्ट में है जी, ए ऑप्शन में आप देखिए लास्ट में क्या है, छः है, बाकी किसी में तो छः और है नहीं, है नहीं, तो हम क्या कर देंगे, इसको आंसर मार्क कर देंगे, ठीक है दोस्तों। ये S S C C G L दो हज़ार दो का क्वेश्चन है आपका। क्वेश्चन कोई भी नया पुराना नहीं होता, पुराना क्वेश्चन आज के टाइम में पूछा जा सकता है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आगे देखिए अगला सवाल है ये दोस्तों, ठीक है, बहुत ध्यान से देखिएगा, ठीक है।
ये देखिए जरा एक बार सवाल में पढ़ देता हूँ, तेरह का वह न्यूनतम गुणज। सबसे पहली बात तो देखो तेरह का न्यूनतम गुणज आ जाता है यहाँ पे, तेरह का न्यूनतम गुणज, गुणज का मतलब हो गया मल्टीपल, और जैसे गुणज मतलब मल्टीपल हो गया तो एक बात तो मुझे पता चल गई कि न्यूनतम चाहिए, यानी कि L C M की बात होगी। किसकी बात होगी? L C M की बात होगी। मैं कहूंगा जी चार छः सात आठ से भाग दें। अगर देखो आप अभी इसको मत पढ़ो, मैं सिर्फ इनका L C M निकाल रहा हूँ, ठीक है। अगर मैं इनके L C M की बात करूँ तो चार पाँच छः सात और ये आठ, ठीक है। इनके अगर मैं L C M की बात करता हूँ तो देखो आठ सत्ते कितना आ गया ये छप्पन, छप्पन में छः, छः छः किससे बना है? दो तीन से, दो तो है तीन नहीं है तो तीन मैंने यहाँ ले आया, पाँच भी नहीं है तो पाँच मैं यहाँ ले आता हूँ, ठीक है। अब चार चार तो छप्पन में आ ही गया जी दोस्तों, ठीक है। अब मैं कहूँगा जी पाँच ते पंद्रह छः ते अठारह, यानी कि एक सौ अड़सठ, एक सौ अड़सठ गुना पाँच करेंगे तो ये आठ सौ चालीस आ जाएगा। अब ध्यान देना दोस्तों, अगर सिर्फ उसने L C M पूछा होता तो आठ सौ चालीस मेरा आंसर हो गया था, ठीक है। लेकिन वो ये नहीं चाहता कि हमें ये आंसर, यानी कि आठ सौ चालीस की डिमांड नहीं है, वो आठ सौ चालीस नहीं चाहता, वो चाहता है कि जब मैं इनसे भाग करूं तो दो बचे, तो मैं इसमें दो जोड़ दूंगा, ठीक है। पर वो ये भी नहीं चाह रहा हमसे, वो हमसे चाहता क्या है कि वो तेरह का क्या होना चाहिए, मल्टीपल होना चाहिए, तेरह का मल्टीपल होना चाहिए, यानी कि ये किससे कट जाना चाहिए आपका, तेरह से भी ये कट जाना चाहिए, ठीक है। अब तेरह से कटने के लिए मैं यहाँ क्या करता हूँ, तेरह से कटने के लिए मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, के लगा दिया, ठीक है। अब मैं रिमाइंडर थ्योरम का यहाँ पे यूज करूंगा। अब बात को बहुत ध्यान से समझना। मैंने कहा जी आठ सौ चालीस है, तेरह से अगर मैं इसको भाग करता हूँ तो मैं मैं कहता हूँ, मैं कहूँगा आपसे तेरह छह अठहत्तर, सेवेंटी एट हो जाएगा, बचेगा साठ, और तेरह चौके बावन बचेगा आठ, यानी कि यहाँ तेरह से अगर मैं डिवाइड करता हूँ आठ सौ चालीस को तो आठ बचेगा। अब आप के की जगह एक ऐसी संख्या रखिए कि बाद में हम दो जोड़ दें तो वो तेरह से डिवाइड हो जाए। तो मैं कहूँगा जी आठ तीन चौबीस और दो कितना हो जाएगा आपका ट्वेंटी सिक्स, यानी कि छब्बीस, छब्बीस तेरह से कट जाएगा तो यानी कि के का वैल्यू कितना आ जाएगा आपका तीन आ जाएगा, तीन आ जाएगा। तो मैं कहूँगा जी अगर यहाँ तीन रखते हैं तो आठ सौ चालीस गुणा तीन कितना आ जाएगा भाई, आठ तीन चौबीस और चार तीन बारह, पच्चीस सौ बीस, दो जोड़ देंगे तो पच्चीस सौ बाईस, यानी कि अगर यहाँ देखा जाए तो पच्चीस सौ बाईस सी मेरा आंसर हो जाएगा। देखिए सी मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है। पर एक चीज यहाँ दोस्तों, यहाँ ये भी देखिएगा आप लोग, मैं आपको एक दूसरे तरीके से भी इस सवाल को बता रहा हूँ, बहुत ध्यान से देखिए। देखिए अगर मैं एग्जाम में होता तो मैं ऐसे नहीं करता इस क्वेश्चन को, ठीक है, बहुत ध्यान से देखिएगा। दो हज़ार दो का क्वेश्चन है, तेरह का वह न्यूनतम गुणज, तेरह से तो कटेगी ना संख्या, बस मैं यही देख लेता हूँ तेरह से कौन कट रहा है जी, क्या ये तेरह से कटेगा मेरा, देख लेते जी एक बार। देखो तेरह एकम तेरह हो जाएगा, <clears throat> बात को बहुत ध्यान से समझिएगा, बच गया कितना, ट्वेल्व बच गया, एक सौ बाईस, एक सौ बाईस का मतलब हो जाएगा तेरह नवे एक सौ सत्रह, ठीक है जी, बच गया पांच, यानी कि ये तेरह से नहीं कटेगा, ठीक है दोस्तों। और क्या ये तेरह से कट रहा है जी, देख लेते एक बार, तेरह छिके हो जाएगा आपका अठहत्तर, बचा छह बयासठ, ठीक है, बयासठ भी तेरह से नहीं कट रहा, चलो जी बहुत अच्छी बात है। इसको देख लेते हैं, यह आएगा आपका तेरह एकम तेरह बच, बचा आपका कितना भाई, यानी कि एक सौ बाईस, तेरह नवे एक सौ सत्रह, यानी कि बावन, बावन का मतलब है तेरह चौके बावन, ये तेरह से आपका डिवाइड हो गया। क्या है तेरह से कट रहा है जी? ये भी नहीं कट रहा है, ये मेरा आंसर हो गया। बस इतना सा काम आपको करना है, एक बार डिविजिबिलिटी चेक कर लेनी है थर्टीन की, आपका आंसर आ जाएगा। वो आपका हुनर है और आपका टैलेंट है कि आप कितनी जल्दी कर पाते हो, आपकी प्रैक्टिस कैसी है, ठीक है। चलिए दोस्तों इस क्वेश्चन को देखते हैं। अब इस सवाल में उसने फिर से ये कहा है, ध्यान से समझना, कि सबसे पहले तो एक मिनट मैं इंग्लिश में भी थोड़ा सा इसको बड़ा कर देता हूँ जी क्वेश्चन को, ठीक है। ये देखिए, अब उसने ये कहा कि वह न्यूनतम वर्ग क्या है। वर्ग का मतलब फिर से वही बात आ गई परफेक्ट स्क्वायर वाली, और परफेक्ट स्क्वायर है और न्यूनतम है। न्यूनतम का मतलब है कि मुझे इनका क्या निकालना पड़ेगा दोस्तों, L C M निकालना पड़ेगा। पहली तो बात ये हो गई, यानी कि सबसे पहली तो बात हो गई L C M, और प्लस क्या होना चाहिए, वो वर्ग भी होना चाहिए। इसका मतलब है कि भाई इक्कीस छत्तीस छियासठ L C M, जब L C M की बात हो रही है तो इक्कीस छत्तीस छियासठ यानी कि ट्वेंटी वन थर्टी सिक्स और सिक्सटी सिक्सटी सिक्स ये L C M में क्या होने चाहिए, मौजूद होने चाहिए। अब मैं ये देखता हूँ कि भाई क्या ये इनमें मौजूद है। चलो जी, मेरी प्रेफरेंस होती कि अब देखो छत्तीस में क्या आता है, नौ आता है। मैं इसको नौ से चेक करना चाह रहा था, पर मैं नौ से चेक नहीं करूंगा, क्योंकि जैसे ही ऑप्शन पे मेरी निगाह गई तो वहां मैंने एक चीज़ देखी कि देखिए अंक जो है सभी में सेम है, और जब अंक सेम है हमारे तो यानी कि इनके अंकों का योग भी सेम ही होगा, समान अंकों का योग होगा। तो इसका मतलब है कि नौ से डिवाइड करेंगे तो सारी नौ से डिवाइड हो जाएंगी। लेकिन फिर मेरी निगाह गई सिक्सटी सिक्स पे, अब मैं देखता हूँ छियासठ में क्या आता है जी, ग्यारह आता है। अब मैं देखता हूँ कि जी मेरा जो आंसर है वो ग्यारह से कौन सा कटने वाला है, बहुत ध्यान से देखिएगा। अब मैं कहता हूँ जी ये हो गया दो और ये हो गया छः और ये हो गया कितना आपका भाई, दोबारा से देखता हूँ एक बार, दो चार छः चार कितना हो जाएगा दस, चार तीन सात और एक आठ, यानी कि ये तो मेरा ग्यारह से नहीं कट रहा थी। इसको देख लेते हैं एक बार, ये हो जाएगा दो चार छः तीन नौ चार चार आठ एक नौ, यानी कि ये मेरा ग्यारह से कट जाएगा। अब यहाँ देखते हैं एक बार, दो और तीन हो जाएगा पाँच और चार नौ, चार चार आठ एक नौ, ये भी मेरा ग्यारह से क्या है आपका, ये भी मेरा ग्यारह से कट रहा है, ठीक है। इसको देख लेते हैं एक बार जी, दो और एक तीन, तीन चार हो गया सात, चार चार आठ और तीन हो गया ग्यारह, यानी कि ये भी मेरा जो है ग्यारह से नहीं कटेगा। अब दोस्तों यहाँ पे ना बहुत ध्यान से देखना, बहुत ही ध्यान से देखना, ठीक है, बहुत ही ध्यान से देखना, ठीक है। देखिए बहुत ही ध्यान से देखना, ग्यारह से ये भी कट रहा है, ग्यारह से ये भी कट रहा है, ठीक है। अभी मेरा आंसर नहीं आ रहा, दो ऑप्शन आ गए मेरे, ठीक है, दो ऑप्शन आ गए, लेकिन लेकिन मैं इसको काट दूंगा, ये मेरा आंसर नहीं है, ये मेरा आंसर होगा। पूछो कैसे, ठीक है, समझना बात को। आपको मैं एक चीज बताता हूं, जैसे मैंने कहा जी एक दो तीन और मैंने लिखा लास्ट में चौबीस, ठीक है। अब इससे आगे क्या आता है आपका, पच्चीस आता है, फिर छब्बीस आता है। मैं इनके एक बार वर्ग लिखता हूँ, देखो इसका वर्ग होगा जीरो एक, इसका होगा जीरो दो, जीरो सॉरी जीरो चार और ये हो जाएगा जीरो नौ, ऐसे ही हो जाएगा चौबीस, चौबीस कितना हो जाएगा आपका पाँच सौ छिहत्तर। अब पच्चीस कितना हो जाएगा छः सौ पच्चीस हो जाएगा और छब्बीस हो जाएगा छः सौ छिहत्तर। ये प्रॉपर्टीज आप लिख ली, ये प्रॉपर्टी आप लिख लीजिएगा जो आपकी पूर्ण वर्ग संख्याओं से संबंधित है, आपको किसी बुक में नहीं मिलेगी, बहुत ध्यान से समझना, ठीक है। देखिए एक से लेके चौबीस तक का जब हम वर्ग करते हैं, यानी कि एक से लेके चौबीस तक की संख्या का जब हम वर्ग करते हैं, स्क्वायर करते हैं, तो हमें ये संख्या मिलेगी एक चार और लास्ट में पाँच सौ छिहत्तर। तो यहाँ पे ना बहुत ध्यान से देखिएगा आप लोग, इसके बाद जितनी भी आपकी पूर्ण वर्ग संख्या आती है पच्चीस के बाद जब आप वर्ग करोगे, यानी कि पाँच सौ छिहत्तर के बाद जितनी भी पूर्ण वर्ग संख्याएं आएंगी, तो इनका बाद का जो ये दो अंक है, ठीक है, ये कहीं ना कहीं यहाँ तक आपका आ चुका है, यानी कि यही यहाँ तक जितने भी दो अंक आपके आ चुके हैं, बाद में उन्हीं का क्या होता है, रिपीटेशन होता है। जैसे मैं कहूँ जी ये छह सौ पच्चीस है, तो आप देखो ये पंद्रह के वर्ग में आ चुका है दो सौ पच्चीस, यानी कि बाद के दो अंक देखो यही आपके हैं। बात समझ पा रहे हो आप लोग। जैसे छह सौ छिहत्तर, अब देखो चौबीस के ही वर्ग में देखो ये बाद में छिहत्तर आ रहा है, यहाँ भी छिहत्तर आ रहा है, ठीक है। इसका मतलब है कि जो ये थर्टी फोर है लास्ट में, ये एक से लेके चौबीस तक किसी भी संख्या के स्क्वायर में नहीं आता है, तो यानी कि ये संख्या मेरी पूर्ण वर्ग हो नहीं सकती, इसलिए मैंने इसको एलिमिनेट कर दिया और बचा मेरा सी ऑप्शन, ये मैंने मार्क कर दिया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों ये आपका, ठीक है, जो आपका cpo 2005 में पूछा गया है, ठीक है, समझिएगा। देखिए अब हमें ये बताना है कि दो अंकों की दो संख्याओं का Hcf L C M सोलह और चार सौ अस्सी है। अब Hcf है सोलह, अब मैंने आपसे बता रखा है कि जी जो सोलह है, जो Hcf है वो हमारी संख्याओं में मौजूद होना चाहिए। क्या संख्याओं में मौजूद है, देख लेते हैं। यहाँ तो सोलह है नहीं, यहाँ भी सोलह नहीं है, सोलह इसमें, सोलह इसमें, सोलह इसमें, सोलह इसमें, सिक्सटीन इनमें एग्जिस्ट करता है, ठीक है। अब इसके बाद मैंने कहा था जी L C M में तो दोनों संख्याएं भी होनी चाहिए, लेकिन मैं क्या देख पा रहा हूँ जो चौंसठ है वो देखो चार सौ अस्सी में नहीं है, तो ये चार सौ अस्सी में नहीं, तो इसलिए मैं इस ऑप्शन को काट दूंगा, ये मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या है जी। अगला क्वेश्चन ये है हमारा, बहुत ध्यान से देखिएगा, ये देखिए अब अगला जो क्वेश्चन है ये है हमारा कि चार अंकों की वह अधिकतम संख्या क्या है। चार अंकों की अधिकतम संख्या। दोस्तों एक चीज देखना, ये चार है ये छह है, इनका L C M कितना हो जाता है, बारह हो जाता है। ये बारह तो इनका लिस्ट नंबर हो गया, लीस्ट कॉमन मल्टीपल हो गया, यानी कि सबसे छोटा हो गया। चार छः से कटने वाले सबसे छोटा, इसके बाद तो देखो ये चौबीस भी कटेगा, छत्तीस भी कटेगा, यानी कि आखिरी में जाए तो छियानवे। ये छियानवे क्या हो गया, दो अंकों का सबसे बड़ा हो गया जो चार और छह से डिवाइड हो रहा होगा, ठीक है। अब छियानवे किससे कट रहा है, बारह से, यानी कि L C M से। और जब ये छियानवे इस बारह से कट रहा है तो ये क्या हो गया, L C M का मल्टीपल हो गया। और जब बारह से ही डिवाइड होगा तो चार छह दोनों से डिवाइड होगा। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि जब हम चार अंकों की संख्या बता रहे हैं जो बारह, पंद्रह, अट्ठारह, सत्ताईस से कटेगी, तो इसका मतलब वो इनका जो L C M होगा उनका मल्टीपल होगी, और उनका मल्टीपल होगी तो वो अट्ठारह से भी कटेगी, जब L C M से डिवाइड होगी तो अठारह से भी डिवाइड होगी, और अठारह से होगी तो वो नौ से भी डिवाइड होगी। मैं देख लेता हूँ एक बार, देखिए क्या ये नौ से डिवाइड होगी, देखो नौ नौ से गया बचा छः, ये नौ से डिवाइड नहीं हो रही है, ये नौ से डिवाइड हो रही है, जी हाँ ये नौ से डिवाइड नहीं हो रही है, ये भी नौ से नहीं डिवाइड है, तो ये मेरा आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है? मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि बात बिल्कुल क्लियर हो रही होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए अगला क्वेश्चन है ये हमारे लिए, देखिए वह न्यूनतम वर्ग संख्या क्या है जो 16, 20, 24। देखो फिर से वही बात आ गई, यानी कि एक तो आ गया न्यूनतम और साथ में आ गया वर्ग यानी कि स्क्वायर, यानी कि स्क्वायर। तो मैं ये देख लेता हूं कि भाई जब L C M की बात है तो 16, 20 और 24 इन सबसे डिवाइड होनी चाहिए। 24 में क्या आता है जी, तीन आता है, तो वो तीन से भी डिवाइड होनी चाहिए। तीन से ये नहीं कटेगी, ये तो कट जाएगी, डिवाइड हो जाएगी, ये भी नहीं डिवाइड होगी, ये भी हो जाएगी। देखो अभी ये दो ऑप्शन मेरे आ गए, बात समझना आप लोग, ये दो ऑप्शन मेरे आ गए। अब इन दो में से मेरा कोई एक आंसर है। अब मैं देखता हूँ कि जी इनमें से कौन सा आंसर हो सकता है। मैं यहाँ क्या देख पा रहा हूँ जी, ध्यान से समझना। अब मैं 3600 और 14400 में देख लेता हूँ जी, अगर इसमें ये सारी संख्या मौजूद है तो यही मेरा आंसर हो जाएगा। मैं देख पा रहा हूँ बीस बीस के अंदर है, चौबीस बीस के अंदर है, सोलह को चेक कर लेते हैं दोस्तों बस एक बार। अगर मैं सोलह को देख पा रहा हूँ तो मैं सोलह को ऐसे नहीं देखूंगा, यहाँ पे बहुत ध्यान से समझना, मैं यहाँ सोलह को ऐसे नहीं चेक करूंगा कि सोलह से डिवाइड कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं क्या करूंगा, सोलह किससे बना है, दो बार चार से बना है, तो मैं इसको चार से डिवाइड करूंगा तो नौ सौ आ जाएगा। एक चार और बचा है, एक बार फिर चार से डिवाइड करो तो नौ सौ को चार से डिवाइड करो तो दो सौ पच्चीस आ जाएगा। इसका मतलब है कि सोलह से भी डिवाइड हो रही है, ये मेरा आंसर हो जाएगा, ये मेरा आंसर, ये मेरा आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये क्लास समझ में आई होगी। ठीक है, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो आप मुझे इसको लाइक करें और शेयर करें ताकि मुझे भी सपोर्ट मिले थोड़ा सा। ठीक है, चलिए मिलते हैं अगली क्लास में।